Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से सातवें चरण से संबंधित है। ये न्यूज़ पेपर कटिंग दैनिक भास्कर का है, आज का है, यानी 23 जनवरी 2022 का पटना का संस्करण, पेज नंबर एक, यानी फ्रंट पेज पे ये न्यूज़ आया है। इसका हेडिंग थोड़ा अटपटा सा है। इसके साथ ही आपको बताते चले कि कल ट्वीट किया गया था रिक्ति से संबंधित, यानी जो भी नई रिक्ति है उसको जोड़ते हुए शिक्षक बहाली प्रक्रिया पूर्ण कराया जाए। इस पे अपर मुख्य सचिव सर का जवाब आ गया, यानी संजय सर का जवाब आ गया है कि वही चीज़ कहा गया कि नई रिक्ति जोड़ा जाएगा, लेकिन इसका हेडिंग जो बनाया गया वो अटपटा सा है। लेकिन इसके साथ ही हम ये जरूर कहेंगे कि ये वीडियो शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए और सहयोग करते रहिए। एकजुटता रहेगी तो निश्चित रूप से शिक्षक जो बहाली प्रक्रिया है ससमय पूर्ण कराया जाएगा। देखिए हेडिंग में क्या कुछ लिखा गया है, इसे भी पढ़ देते हैं। अस्सी हजार स्कूली शिक्षकों की भर्ती अगस्त से होगी। अब ये थोड़ा सा झटका लगा होगा आपको, लेकिन नीचे में देखा जाए तो कहीं भी मेरे नज़र में को नहीं दिखा। चलिए दोबारा आपके सामने पढ़ते हैं कि क्या कहीं इसका चर्चा है, क्या जो अपर मुख्य सचिव का जो नाम के साथ जो छपता है, क्या उसमें उन्होंने कुछ कहा है? ऐसा कुछ नहीं होगा, को बिल्कुल ही ऐसे ही छपा हुआ ये खबर है, यानी जो अगस्त वाला मामला है। लेकिन इस पे तैयार जरूर रहना होगा आपको, एकजुटता जरूर दिखानी होगी। इसका दूसरा सब हेडिंग है, प्राथमिक स्कूलों में भरे जाएंगे पद। चलिए विस्तृत रूप से पढ़ेंगे, एक एक चीज पढ़ेंगे, क्योंकि अगस्त हमें देखना है कि क्यों क्यों लिखा गया है। राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में इस साल अगस्त से सातवें चरण के तहत लगभग अस्सी हजार से अधिक शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया शुरू होगी। इन्होंने स्टार्टिंग में केवल ये चीज डाला है कि अगस्त, इस साल अगस्त से सातवें चरण के तहत लगभग अस्सी हजार से अधिक शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया शुरू होगी। छठे चरण की बहाली प्रक्रिया 25 फरवरी को नियुक्ति पत्र वितरण के साथ ही समाप्त हो जाएगी। अब बार बार ये <coughs> बार बार ये कहा जाता था कि जो छठा चरण है वो जैसे ही समाप्त होगा उसके बाद सातवां चरण स्टार्ट हो जाएगा। तो छठा चरण जो है वो समाप्त हो रहा है फरवरी में, यहाँ लिखा गया है। तो ये अगस्त में क्यों शुरुआत करने की बात कहा जा रहा है? अब इस पे ट्वीट करना जरूरी हो गया है और इस पे एकजुटता दिखानी बहुत जरूरी हो गई है। तो आज हम ट्वीट जरूर करेंगे, फॉलो जरूर करते रहिएगा, नीचे लिंक भी आपको जरूर मिल जाएगा। इसके साथ इन्होंने आगे लिखा है, इसके बाद शिक्षा विभाग सातवें चरण की बहाली के लिए जिलों से रोस्टर के हिसाब से रिक्ति लेगा। छठे चरण में अब भी नब्बे हजार सात सौ बासठ प्रारंभिक शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया चल रही थी। इसमें दो फेज में काउंसलिंग के बाद अड़तीस हजार अभ्यर्थी चयनित हो चुके हैं। दो फेज में अड़तीस हजार अभ्यर्थी चयनित हो गए हैं। तीसरे चरण में 28 जनवरी तक तेरह सौ अड़सठ नियोजन इकाइयों में बारह हजार चार सौ पंचानवे पदों के लिए काउंसलिंग होनी है। 17 से 19 जनवरी तक नगर निकायों के 35 नियोजन इकाइयों में 460 पदों के लिए काउंसलिंग हुई, जिसमें 207 योग्य शिक्षक अभ्यर्थी चयनित हुए। कुल पद और चयन की स्थिति देखते हुए यह देख यह साफ देखकर साफ है कि छठे चरण में लगभग सैंतालीस हजार सीटें रिक्त रह जाएँगी। 19 सितंबर 2019 तक लगभग इकहत्तर हजार प्रारंभिक स्कूलों में शिक्षकों की रिक्ति ली गई थी, तब रिक्ति नब्बे हजार सात सौ बासठ थी। अब जब सातवें चरण की रिक्ति ली जाएगी तो 19 सितंबर 2019 के बाद स्कूलों में शिक्षकों के रिटायर होने के बाद रिक्त हुए सीटों की गणना होगी। इसके साथ ही छठे चरण में रिक्त रहने वाले लगभग सैंतालीस हजार सीटों को जोड़ जोड़ने के बाद रिक्ति लगभग अस्सी हज़ार से अधिक होने की संभावना है। ये अस्सी हज़ार दिखा रहे हैं, लेकिन अच्छे तरीके से ये किया जाए, अभी तक किया जाए तो ये अस्सी हज़ार से भी बहुत ज़्यादा है और सबको जोड़ते हुए किया जाए निश्चित रूप से सबसे सबकी शिक्षक बहाली प्रक्रिया पूर्ण हो जाएगी। इसके साथ ही बताते चले कि यहाँ अभी तक इन्होंने नहीं कहा कि कैसे ये अगस्त मंथ में कह रहे हैं, अभी ये टालने का विचार हो रहा है, इस पर आप लोग हमेशा तैयार रहिएगा। हमेशा कहा गया है शिक्षा विभाग की तरफ से जैसे ही ये, ये छठा चरण कंप्लीट होगा उसके बाद सातवां चरण स्टार्ट कर देंगे। अभी रिक्ति लेने में इतना समय लगेगा और रोस्टर बनाने में इतना समय लगेगा, कुछ दिनों का काम है उसमें। अब ये, ये टालने वाला मामला है, इस पर एकजुटता दिखाइए आप। यहाँ इन्होंने लिखा है, आप देखिए संजय सर ने क्या कुछ कहा है, इसमें कहीं भी नहीं दिया गया है। छठे के बाद देखिए संजय सर ने क्या कहा है, ये हेडिंग क्यों बना है मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये देखिए संजय सर ने फिर कहा है छठे के बाद सातवें चरण की प्रक्रिया शुरू होगी, छठे के बाद सातवें चरण का। ये, ये स्क्रीनशॉट काट के आप लोग अब कमेंट करना शुरू कीजिए। साथ ही सातवें चरण के जो अभ्यर्थी हैं उन्होंने कहा है कि सर उनतीस तारीख को Twitter कैंपेन है, उस पर वीडियो बनाना चाहिए, वो भी बनेगा, थोड़ा सा इंतजार कीजिए, जैसे ही समय नज़दीक आएगा। वैसे मैंने अपना नंबर दे दिया आपको, वहाँ पे व्हाट्सअप कीजिए, निश्चित रूप से बनेगा। अब ये देखिए संजय सर ने फिर से वही कहा है, छठे के बाद सातवें चरण की प्रक्रिया शुरू होगी। छठे चरण की नियुक्ति प्रक्रिया पूरी होने के बाद सातवें चरण की प्रक्रिया शुरू होगी। छठे चरण में नब्बे हजार सात सौ बासठ सीटों से आधी से अधिक सीट रिक्त रहने की संभावना है। पिछली बहाली प्रक्रिया शुरू हुए लगभग ढाई साल हो चुके हैं। पिछली बार शुरू हुए कितना साल हो गए? ढाई साल। रोस्टर के हिसाब से सीटों का आकलन कर वैकेंसी जारी कर दी जाएगी, ये संजय सर का कहना है और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव जी का कहना है। तो ये सही बात है, ये मांग भी होता, कल डिमांड भी होता और इन्होंने जो बातें कही है इसके लिए धन्यवाद के पात्र हैं। लेकिन जो इन्होंने छापा है, दैनिक भास्कर जी ने जो छापा है वो बिल्कुल ही निगेटिव खबर छापा है। अगस्त तक इंतजार करना होगा और इसके विरोध में आ, मतलब जरूर चलना चाहिए। और विरोध में क्या एक Twitter कैंपेन जरूर चलना चाहिए, जो स्टार्टिंग जो मार्च और अप्रैल, जल्द से जल्द अप्रैल तक का कहा गया है कि अप्रैल में हर हालत में शुरुआत होना चाहिए शिक्षक बहाली प्रक्रिया।
अब इसमें ऑनलाइन और सेंट्रलाइज की बातें कहा जाता था कि वो चीज़ यहाँ पे क्लियर हो गया है। सेंट्रलाइज तरीके से लिए जाएंगे आवेदन। सातवें चरण में बहाली के लिए अभ्यर्थियों से केंद्रीकृत यानी सेंट्रलाइज तरीके से ऑनलाइन आवेदन लेने की तैयारी चल रही है। शिक्षा विभाग तैयारी कर रहा है। अब यहाँ पे दोनों चीज़ क्लियर हो गया, केंद्रीकृत भी होगा, ऑनलाइन भी आवेदन लेने की तैयारी चल रही है। तो शिक्षा विभाग तैयारी कर रहा है कि शिक्षकों के चयन में किसी प्रकार का विवाद और शिकायत नहीं रहे। ये बहुत अच्छा काम है, इस तरह के होने चाहिए। शिक्षक बनने के लिए योग्यता क्या, तो यहाँ तो आप जानते हैं डीएलएड और इंटर किए हुए हैं और C T C T E T है तो 1 to 5 में एलिजिबल है, पेपर 1 पास है और ग्रेजुएशन है, डीएलएड है और 6 to 8 C TET paper 2 pass है तो उसमें चले जाएंगे, यानी 6 to 8 में शिक्षक बन जाएंगे। इसी तरीके से बीएड है और 1 to 5 में अप्लाई करना चाहते हैं बीएड में, 1 to 5 का सी टेट पास होना चाहिए और 6 to 8 में अप्लाई करना चाहते हैं तो 6 to 8 पास होना चाहिए। तो शिक्षक प्रशिक्षण के लिए राज्य के 66 सरकारी संस्थान है, बाहर के लोग भी अप्लाई करते हैं। यहाँ पे देखा छठे चरण में खाली रहेंगे कितने पद, तो 47,000 पद खाली रह सकते हैं। शिक्षा विभाग प्रारंभिक स्कूलों में सातवें चरण के तहत शिक्षकों की बहाली की तैयारी में शुरू कर दी है। पिछले दिनों शिक्षा विभाग ने बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को पत्र लिखकर 2021 नवंबर में 19-21 सत्र के डीएलएड परीक्षा का रिजल्ट जल्द जारी करने के लिए कहा है ताकि वे अभ्यर्थी सातवें चरण के बहाली में शामिल हो सके। अब इस समय रिजल्ट की चर्चा हो रही है कि ये अगस्त वाला जो मामला है ये बिना काम का क्यों छाप रहे हैं, बिना काम का। जब यहाँ पे कहा गया है कि तुरंत स्टार्ट होगा, बार बार कहा जा रहा है कि आ, मतलब अब ये कॉम्बिनेशन नहीं बन पा रहा। या तो हो रहा है कि शिक्षा विभाग देखना चाहता है कि क्या अभ्यर्थी तत्पर है कि नहीं, क्या अगस्त तक हम ले जा सकते हैं कि नहीं खींच के। ये हो सकता नहीं कि गलती से ये छापते हैं। मैं मुझे नहीं लगता कि इस तरह का न्यूज आना चाहिए। वैसे देखा जाए तो अब संजय सर को अब टैग करके लिखना स्टार्ट होगा कि सर डेट क्लियर कीजिए कि सातवें चरण का जो बहाली प्रक्रिया है वो कब से स्टार्ट हो सकता है, मंथ क्लियर कीजिए, बहुत ज़रूरी है। फिलहाल एकजुटता की ज़रूरत है। Hindi Club पे आप सब्सक्राइब करके बने रहिए, निश्चित रूप से एकजुटता आ जाती है। कोई Twitter अभियान वगैरह हम लोग चलाएंगे, निश्चित रूप से सातवें चरण आपका जल्द से जल्द स्टार्ट हो सकता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक देखते रहे, बने रहे Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।